नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि cefprozil tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, cefprozil tablet को कैसे लेना चाहिए और cefprozil tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि cefprozil tablet को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में cefprozil tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। Cefprozil tablet cephalosporin drug class की एक एंटीबायोटिक दवा है। cefprozil tablet का उपयोग शरीर में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने पर किया जाता है, जैसे त्वचा पर कोई घाव या त्वचा पर कोई इन्फेक्शन होने पर, फेफड़ों में इन्फेक्शन होने पर, निमोनिया होने पर, पेट में इन्फेक्शन होने पर, दांतों या मसूड़ों में इन्फेक्शन होने पर, जोड़ों या हड्डियों में इन्फेक्शन होने पर और कान, नाक या गले में इन्फेक्शन होने पर आपका डॉक्टर cefprozil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। पेशाब में इन्फेक्शन होने पर भी आपका डॉक्टर cefprozil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। शरीर में इन्फेक्शन होने पर आपको बुखार हो सकता है, इसलिए बुखार होने पर भी आपका डॉक्टर cefprozil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। फेफड़ों में इन्फेक्शन होने पर खांसी हो सकती है, इसलिए खांसी को ठीक करने के लिए भी आपका डॉक्टर cefprozil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी कंडीशंस है जिनमें आपका डॉक्टर cefprozil tablet को लेने की सलाह दे सकता है। cefprozil tablet दो सौ पचास एम जी व पाँच सौ एम जी की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। दोस्तों, कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि cefprozil tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। cefprozil tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर अठारह वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर सेफ्प्रोजिल पाँच सौ एम जी कैप्सूल को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, लेकिन cefprozil tablet की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको cefprozil tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना cefprozil tablet को नहीं लेना चाहिए। आपको cefprozil tablet को उतने समय तक पूरा लेना चाहिए जितने समय के लिए आपके डॉक्टर ने cefprozil tablet को लेने की सलाह दी है, क्योंकि cefprozil tablet को अपनी मर्जी से पहले बंद कर देने से आपका इन्फेक्शन वापस आ सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि cefprozil tablet की वजह से क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में cefprozil tablet की वजह से कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में cefprozil tablet की वजह से कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, बदहजमी, त्वचा पर रैशेस, पेट में दर्द और दस्त हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि cefprozil tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में cefprozil tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। cefprozil tablet वायरल इन्फेक्शन होने पर, जैसे जुकाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है, इसलिए एंटीबायोटिक दवाओं को तभी लेना चाहिए जब जरूरत हो। बार बार या बिना जरूरत के एंटीबायोटिक दवाओं को लेने से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है और एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटीबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी और ऐसी स्थिति में इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए आपके डॉक्टर को दूसरी एंटीबायोटिक दवा देनी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किडनी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि लिवर और किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों में cefprozil tablet की डोज घटानी पड़ सकती है। अगर किसी व्यक्ति को cefprozil tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को cefprozil tablet का सेवन नहीं करना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं cefprozil tablet को ले सकती हैं या नहीं। वैसे cefprozil tablet प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है, लेकिन प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर ज्यादा जरूरत पड़ने पर cefprozil tablet को लेने की सलाह देते हैं। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को cefprozil tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को cefprozil tablet का सेवन नहीं करना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका cefprozil tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।